यह है टोईटा कैमरी और आज हम करने वाले हैं पफोमेंस टेस्ट क्योंकि यदि आप 50 लेक्स अराउंड रुपीज इस गाड़ी पे लगा रहे हो तो आप लोगों को सीधी सी बात है पफोमेंस तो जाननी होती है कि पफोमेंस कैसी है या फी पफोमेंस जो है एक मेन लेते हो इस सेग्मेंट में तो तो चलिए स्टार्ट करते हैं और अभी जो है न मेरे पास यहाँ पे खाली रोड है यह है उदर एक हाईवे है जो की पूरा खाली है तो वहाँ पे मैं थोड़ी स्पीड भी बढ़ा सकता हूं और देख सकता हूं कि इसकी कितनी स्पीड जा में तो चलेगे इस स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को अंग इस घाड़ी जयना अभी इको मोड में है और यहांपे आप देख सकते हूं इको का बटंग क्लिक पहले से ही कर रखा है तो अभी इको मोड में देखते हैं कि यह जो है जीरो से हेंड़ कितनी जल्दी जो है पकड़ती है तो चलो करते हैं चेक तो फूल रेस मैंने यह पर दे दी है और जैसे ही मैं ब्रेक से पहर रटाता हूं तो यह देखो कुछ ही सेकेंड में यह जीरो टू हेंड़ और जीरो टू वन ट्वेंटी अचीव कर लेती है तो इको मोड में ही काफी फास्ट है बट जब आप नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड में जाते हैं तो आपको एज सच मेजर इतना बड़ा डिफरेंस फील नहीं होगा बट इको में जो है गाड़ी यहां लगेगे आपको थोड़ी दब के चल रही है और इक को नॉर्मल और जो स्पोर्ट्स मोड है इसके वो दिखा देता हूं आपको तो यह इसका इदर नॉर्मल मोड है यह स्पोर्ट्स मोड है तो यह नॉर्मल में डालता हूं और फिर देखता हूं तो लेट सी, 3, 2, 1, so normal में और भी fast हो जाती है गाड़ी, आपने देखा, around 200 के करीब जो है गाड़ी चली जाती है, अब ये test मैंने किया, हाँ, Indian roads पे 120 की limit है, बट जब हम किसी गाड़ी को test करते हैं, तो हम डूणते हैं कि कोई खाली road मिल जाए, अभी जिस road में गाड़ी चला रहा हूँ, ये बिलकुल खाली है, ये अभी जो है चालू नहीं हुआ है, that's why मैंने full safety के साथ में गाड़ी को जो है इतना बगाया है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी vehicle आपको नहीं मिलेगा, सभी जो vehicle वो इस side से divert कर रहे हैं, और ये जो पूरा road है, वो पूरा बंद है, तो यहाँ पे जो है सिर्फ अपनी गाड़ी है, और permission के साथ में हम अपन जो है यहाँ पे चला रहे है, तो normal mode में आपने देखा, around 180 के करीब, 180 प्लस जो है टच कर जाती है, और काफी fast, क्योंक को और दिखाऊंगा, उससे पहलो में U-turn ले लेता हूँ यहाँ से, तो यहाँ से अपन U-turn लेते हैं, और फिर sports mode activate करके, then देखते हैं कि sports mode में क्या performance रहती है, जबकि सामने जो है fly over है, और इस पे पता चल जाएगा कि कितनी fast है, अभी डाल दिया मैंने sports mode, चलो अभी check करत है, three, two, one, normal और sports mode मेंना like 19-20 का ही फर्क है, बस इस से अधा में लेके नहीं जाएगा क्योंकि already मैंने आपको एक run में जो है दिखा दी है normal mode में, और sports mode में भी almost उतनी ही speed जाएगी, उस से अधा नहीं जाएगी, तो यहाँ पर 240 जो ही इसकी max speed है, जो कि around 200 यह touch कर जाती है, तो इस से अधा अपन risk नहीं लेंगे, हाला कि road पूरे खाली है, बट risk अपने को और ज़्यादा नहीं लेना, आते time मैंने ले लिया था, क्योंकि कुछ लोगों की demand होती कि बाई, top end दिखा हो, तो अपन जो है न modes में काफी fast है car, so camry 175 PS की power जरूर देती है, बट जब आप चलाओगे तो आपको feel होगी कि यह around 200 PS दे रही है, क्यों क्योंकि जो इसकी motor है न, hybrid motor, उसकी वज़े से जो power है, वो like समझ सकते हो कि काफी quick मिलती है अपने को, तो यह देखो, एक तो like aerodynamic shape इसकी काफी अच्छी है और गाड़ी जो है न, काफी लंबी गाड़ी है, main जो चीज इसको fast करने की वो है hybrid, so जो hybrid की motor है, like electric motor जो इसके अंदर लगाईगी है, उसकी विज़े से गाड़ी काफी आदा fast हो जाती है, तो यह था इसका performance test काफी जल्दी, जो है 0200, 02120 और top speed आपने देखी ली, तो यह यह था performance test camera का, अब 50 लाग रुपे दिया आप लगा रहे हो न, तो आपको कहा मज़ाएंगे, जब आप traffic में overtake कर रहे हो, तो आपको जो है मज़ाएगा, like आप जो है न, full confidence में रहोगे, जब गाड़ी से आप overtake करते हो traffic में, तो, और यह गाड़ी जो है न, breaking भी काफी बागी मिलते हैं नेक्स टुड़े में तब तक के लिए जैहिन वनेवातन, love you guys